हर हर महादेव एक प्रश्ण भी आया है और मैंने वीडियो देखा है किसी का एक विद्वान है नाम तो नहीं बता सकता लेकिन उन्होंने कहा है कि घी और तेल को मिक्स करके मिश्रित करके दीपक जलाएं और भगवान के सामने अरपन करें तो मैं शास्त्र का प्रमान देता ह हूं कि कभी भी यह ऐसा कारिये ना करें यह सबसे गलत है आपको शास्त्र का प्रमान देता हूं कालिका पुरान में लिखा हुआ है कि ना मिश्री कृत्य दद्यात्तू दीपक दीपम स्नेहें गृतादिकम गृतेन दीपकम नित्यम तिल तैले नवापुना है अरथात कभ कभी भी घी व तेल को मिलाकर दीपक को कभी भी नहीं प्रज्वलित करना चाहिए ना भगवान के सामने ना कहीं भी केवल घी का तो घी का जलाए पूर्ण रूप से शुद्ध या तेल है तेल का जलाना है तो तेल का जलाए शुद्ध रूप से तब ही भगवान के सामने नित्य कर्म में आप प्रयोग कर सकते हैं इसके साथ में एक और बात है ज्वाल येन मुनिशार्दूल सन्निधो जग दीशितु कारपा सवर्तिका ग्राया ना दीरगा ना दीरगा ना शूक्ष्मिकाहा बत्ती होनी चाहिए वो शुद्ध रुई की होनी चाहिए और बत्ती ना तो बहुत ही छोटी होनी चाहिए और ना ही बहुत लंबी होनी चाहिए ये बात आप ध्यान रखें ये शास्त्रोक्त प्रमान है किसी की बातों में ना आए यदि कोई शास्त्र से बताता है शास्त्र सम्मत जानकारी आपको प्रदान करता है तो ही आप उनकी बातों में आये अन्य था कभी भी ऐसे विधी हीन जो कारियें हैं वो नहीं करने चाहिए इससे आपको दोश लगेगा आपको कोई फल प्राप्त नहीं होगा इस प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें लाइक करें और कमेंट में आदे